स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Hindi Sanmarg में। जैसा कि हमने पहली वीडियो में कक्षा छः का पार्ट एक एक किरण आई छाई पढ़ा था और मैंने आप लोगों से वादा किया था कि अगली वीडियो में हम एक किरण आई छाई के मौखिक एवं लिखित प्रश्नोत्तर करेंगे। तो बिना किसी देरी के हम पार्ट एक एक किरण आई छाई के मौखिक एवं लिखित प्रश्न उत्तर करते हैं। चलिए तो देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, एक किरण दुनिया में क्या लाई? उत्तर है, एक किरण दुनिया में निराली ज्योति लाई। दूसरा प्रश्न देखिए, सूर्य कहाँ से निकला? उत्तर है, सूर्य पूरब दिशा से निकला। तीसरा प्रश्न है, किरण के हंसने पर क्या हुआ? तो उत्तर देखिए, किरण के हंसने पर फूल मुस्काने लगे। अंतिम मौखिक प्रश्न है, कवि क्या बनने की प्रेरणा दे रहा है? तो कवि हमें एक किरण बनने की प्रेरणा दे रहा है। देखिए, लिखित प्रश्न उत्तर देखिए। प्रश्न पहला है, एक किरण आई छाई किस कवि की रचना है? तो एक किरण आई छाई सोहनलाल द्विवेदी जी की रचना है। दूसरा प्रश्न देखिए, सूर्य किस दिशा में उदय होता है? तो उत्तर है, सूर्य पूरब दिशा में उदय होता है। तीसरा प्रश्न देखिए, हम धरती का कण कण कैसे चमका सकते हैं? तो हम एक किरण बनकर धरती का कण कण चमका सकते हैं। अंतिम प्रश्न देखिए, किरणें छाने पर प्रकृति में क्या क्या परिवर्तन आते हैं? किरणें छाने पर फूल मुस्काने लगते हैं, सुगंधित पवन बहने लगती है तथा भंवरे मीठे गीत गाने लगते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कृपया कमेंट करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और अगली वीडियो में हम पार्ट दो की व्याख्या करेंगे और उसके बाद अगली वीडियो में उसके प्रश्नोत्तर करेंगे। धन्यवाद।